घर के कुछ सिंपल चीज़ों से आज जो snacks मैं बनाऊँगी, ये इतना टेस्टी बनेगा कि अगर आप बच्चों को भी देंगे तो वो भी मार्केट वाली pizza छोड़कर इसे खाएँगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये पाँच मीडियम साइज़ की आलू ली है। अगर आप बड़े वाले आलू लेते हैं तो दो या तीन भी ले सकते हैं। तो इन सब का पहले मैं छिलका निकाल लूँगी और फिर इसे ग्रेट कर लूँगी। तो ग्रेटर की ये जो बड़े वाले छेद है, इसी से ही ग्रेट करेंगे। तो जो लच्छे निकलेगा वो बहुत बढ़िया होगा। और आलू को भी लंबाई में पकड़ के घिसेंगे तो लच्छे लंबा लंबा सा निकलेगा। इस रेसिपी के लिए आलू को हमें कच्चा ही लेना है। आप बॉयल करके आलू को मत लेना। और सारे लच्छे को निकालने के बाद अभी मैं इसमें पानी डाल दूँगी। और देखिए अभी इसमें कितना सारा स्टार्च है। तो इसे मैं पानी चेंज कर करके अच्छे से धो लूँगी। मतलब जब तक ना ये पानी पूरा साफ़ निकले, तब तक आलू को धोना है। इससे आलू में जो भी स्टार्च है, वो सारा निकल जाएगा। तो इससे आप जो भी बनाएँगे, वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और जल्दी भी बनेगा। ये देखिए अभी पानी पूरा साफ़ हो चुका है। तो क्या करेंगे? अभी थोड़ा थोड़ा करके आलू के लच्छे को लेंगे और इसे अच्छे से निचोड़ के जितना हो सके पानी को निकाल देंगे। ये पानी अच्छे से आप निकाल ज़रूर देना, चाहे तो आप सारे लच्छे को कपड़े में डाल के एक साथ भी निचोड़ सकते हैं, क्योंकि ये पानी अगर इसमें ज़्यादा रह जाएगा तो बाइंडिंग एजेंट हमें ज़्यादा डालनी होगी। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे खिला खिला सा बनेगा। तो अभी इसमें मैं डाल दूँगी आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर। आप यहाँ पे कूटे हुए काली मिर्च भी ले सकते हैं। और एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो लाल मिर्च पाउडर यहाँ पे आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। आप इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती को बारीक काट के भी ले सकते हैं। अब इसमें मैं डाल दूँगी एक कप जितना कॉर्नफ्लावर। तो आलू के हिसाब से इतना सा कॉर्नफ्लावर एकदम परफेक्ट होगा। इसे मैं अच्छे से पहले मिला लूँगी। अभी नमक डालने से आलू में से फिर से पानी रिलीज़ करेगा। तो अभी इसमें अलग से पानी बिल्कुल भी डालना नहीं है। बस साथ में दो बड़ी चम्मच मैदा भी डाल दूँगी। इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। लेकिन आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं या फिर इसके बदले गेहूँ का आटा भी डाल सकते हैं। सारे चीज़ों को आलू के साथ ऐसे थोड़ा अगर मसलते हुए मिलाएँगे तो आलू में से फिर से जो थोड़ा बहुत पानी रिलीज़ होगा, उससे ही ये मिक्सचर अच्छे से बन जाएगा। लेकिन इसे आप बनाकर रेस्ट मत करना, क्योंकि जितना देर आप इसे छोड़ देंगे, आलू से उतना ही पानी रिलीज़ करता जाएगा तो मिक्सचर ढीला पड़ जाएगा। तो देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल ऐसी होगी और सारे लच्छे भी देखिए बहुत अच्छे से कोट हुई है और अलग से दिख भी रहा है। तो अभी हाथों को थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे और इस पैन को थोड़ा सा तेल डाल के ग्रीस कर लेंगे। इसे तेल में डीप फ्राई या फिर शैलो फ्राई जैसा कुछ भी करना नहीं है। अच्छे से पैन को ग्रीस करने के बाद थोड़ा थोड़ा मिक्सचर को लेंगे और हल्का सा फ्लैट करके ऐसे तवे के ऊपर डाल देंगे और हाथों से ही तवे में थोड़ा सा फैला देंगे। इसे बहुत ज़्यादा मोटा करना नहीं है, पतला पतला होगा तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो ऐसे ही पैन में और तीन डाल देंगे। आप इसे ऐसे छोटे छोटे ना बनाकर पूरे पैन में फैला के बड़े शेप का भी बना सकते हैं, लेकिन तब भी इसे पतला ही फैलाना, क्योंकि मोटा होगा तो अंदर से ये अच्छे से सीखेगा नहीं और क्रिस्पी भी नहीं बनेगा। तो अभी मीडियम फ्लेम पर इसे पहले नीचे से हल्का सा सेक लेंगे और पलटने से पहले ऊपर में एक दो बूंद तेल डाल देंगे और इसे पलट के फ्लेम को लो कर देंगे। और अब इसके ऊपर में पहले थोड़ा सा मैं टोमेटो केचप स्प्रेड कर दूँगी। आप यहाँ पे pizza सॉस भी डाल सकते हैं या फिर थोड़ी बहुत टोमेटो केचप और मेयोनीज को मिक्स करके भी ले सकते हैं, फिर टेस्ट और भी बढ़िया होगा। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा चीज डाल दूँगी। मैं यहाँ पे मोजरेला चीज डाल रही हूँ, आप चाहे तो चीज स्लाइस भी ले सकते हैं या फिर चीज क्यूब्स को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और अब इसके ऊपर से डाल दूँगी कुछ सब्जियाँ। तो सब्जियों में मैंने एक मीडियम साइज की प्याज, गाजर, टमाटर और एक शिमला मिर्च के थोड़ा सा पार्ट को पतला पतला स्लाइस में काट के ली है और फिर इन सबको मिक्स कर ली है। सब्जियों में मैंने नमक, काली मिर्च पाउडर जैसा कुछ भी डाला नहीं है। आप सब्जी अपने मनपसंद कोई भी इसमें डाल सकते हैं और इसे आप ऐसे स्लाइस में ना काट के चॉप्ड करके भी ले सकते हैं। तो साथ में डाल दूँगी थोड़ा सा स्वीट कॉर्न। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालें या फिर स्किप कर देना। और ऊपर से थोड़ी सी नमक, गार्लिक पाउडर, चिली फ्लेक्स और pizza सीजनिंग स्प्रिंकल कर देंगे। गार्लिक पाउडर के बदले आप आलू के मिक्सचर में ही थोड़ा सा गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हैं और इसे आप ऐसे छोटे ना बनाकर पूरे पैन में फैला के pizza जैसा भी बना सकते हैं। फिर इसे आप pizza की तरह ही बाद में काट लेना। तो आप इसे ढक के लो मीडियम फ्लेम पर चीज मेल्ट होने तक सेक लेंगे। इससे सब्जियां भी थोड़ा बहुत कुक हो जाएगा, लेकिन इसका क्रंच बरकरार रहेगा। तो देखिए अभी टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। तो दोस्तों ये छोटे-छोटे Potato Pizza आपको कैसी लगी मुझे जरूर बताना। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।